Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the anti cancer drugs. तो ANTICANCER DRUGS की जिसको हम कहते हैं ANTINEOPLASTIC DRUGS, तो उसके डिटेल में हम स्टडी करेंगे कि कौन से अलग-अलग एंटी कैंसर्स ड्रग होते हैं कि जो यूज़ होते हैं CANCER के ट्रीटमेंट में। तो हम उनकी डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी करेंगे और जिसके अंदर, अ, PHARMACOLOGICAL CLASSIFICATION है वो सबसे पहले डिस्कस करेंगे हम पार्ट वन वीडियो लेक्चर में of this anti cancer drug. तो जिसके अंदर हम जो डिफरेंट आप यहाँ पे टाइटल स्क्रीन पे जो देख रहे हैं कि अलग-अलग ANTICANCER DRUGS होती है, जैसे कि, अ, Imatinib है यहाँ पे, क्लोराम्बुसिल का टैबलेट्स यहाँ पे आप देख सकते हैं, एज वेल एज Doxorubicin है, Methotrexate के टैबलेट्स है, एज वेल एज Etoposide का यहाँ पे हम इंजेक्शन देख सकते हैं एज पर द यूएसपी। तो ये सभी ऐसे मेडिकेशन है कि जो अलग-अलग टाइप के CANCER के ट्रीटमेंट के अंदर यूज़ किए जाते हैं। तो इनका डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी करना काफ़ी ज़रूरी होता है, because सबसे पहले तो आपको उसका क्लासिफिकेशन पता होना चाहिए, उसके बाद जो है उसकी आप डिटेल स्टडी करते हैं। तो व्हाट इज़ द CANCER सबसे पहले तो CANCER मतलब कि abnormal cell growth without any type of control, कि हमारे बॉडी के अंदर जब किसी भी तरह से हमारे सेल जब डैमेज होते हैं, तो सेल जब डैमेज होते हैं उस उनकी इंजरी होती है, तो उनके कारण उनके एबनॉर्मल सेल डिवीज़न होता है और विदाउट एनी कंट्रोल उनकी ग्रोथ होती है, जिसके कारण जो है वो ट्यूमर फॉर्म होता है, जिसको हम कहते हैं, अ, cancer. And cancer cell can spread to another part of the body through the blood and lymph system. और ये जो CANCER के जो सेल होते हैं वो हमारे बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स की तरफ फैलते हैं और उनका स्प्रेडिंग होता है one part to another part through the blood and lymphatic system. कि जो ब्लड की जो पूरा सिस्टमिक सर्कुलेशन में घूमता है और उसके साथ जो लिम्फेटिक सिस्टम है उसके थ्रू ये CANCER सेल हमारे बॉडी के दूसरे अलग-अलग पार्ट्स में भी पहुंचती है और वहाँ पे भी जो है वो CANCER प्रोड्यूस करते हैं। तो उसको हम Neoplasm भी कहते हैं। CANCER के लिए जो दूसरा वर्ड है Neoplasm. इसलिए आप समझिए कि जो CANCER के ट्रीटमेंट में यूज़ होने वाले जो मेडिकेशन से उनको हम CANCER पर से एंटी CANCER भी मेडिसिन कहते हैं, CANCER पर से एंटी CANCER. और उनका जो दूसरा नाम पड़ता है Neoplasm पर से anti neoplastic drug, anti neoplastic drugs.
तो Neoplasm पर से ANTINEOPLASTIC DRUGS और CANCER पर से ANTICANCER DRUGS, तो ये दोनों सेम क्लास के मेडिकेशन ही है कि जिनको हम अलग-अलग टाइप के कैंसर्स की ट्रीटमेंट में यूज़ करते हैं। तो इस तरह से देखिए कि जो नॉर्मल जो हमारा सेल होता है ये वाला, वो आगे जाके उसके जब चेंजेस होते हैं उसके अंदर अलग-अलग तरीके से, तो वो रीजंस के कारण वो नॉर्मल सेल CANCER सेल में कन्वर्ट होता है, उसका डबलिंग होता है कि यहाँ पे जो हम लिख सकते हैं कि अनकंट्रोल, अनकंट्रोल ग्रोथ हो जाती है। ये अनकंट्रोल ग्रोथ के कारण आगे जाके वहाँ पे जो ट्यूमर डेवलप होता है जिसको हम कहते हैं मैलिग्नेंट ट्यूमर या फिर ट्यूमर ऑफ ए CANCER. तो इस तरह से CANCER का डेवलपमेंट होता है। तो PHARMAROCKS के जो प्रीवियस लेक्चर है वो आप ज़रूर से देख लेना कि CANCER के ऊपर detail part one and part two video lecture है कि जिसके अंदर हमने CANCER का क्लासिफिकेशन सीखा था कि कौन से अलग-अलग टाइप के CANCER होते हैं, उसकी ETIOLOGY के बारे में समझा था कि उसके कॉजेस क्या है, रीजंस क्या है, EPIDEMIOLOGY समझा था, अलग-अलग टाइप्स के CANCER के बारे में स्टडी की थी। फिर pathogenesis behind the cancer, carcinogenesis के कौन से कार्सिनोजन से कि जिनके कारण हमें CANCER होता है। फिर डायग्नोसिस किस तरह से होती है CANCER की, एज वेल एज ट्रीटमेंट के जो अलग-अलग मेथड्स। तो उसी में से एक टेक्निक है that is the anti cancer medications. तो उसी के बारे में हम ये लेक्चर में डिटेल में स्टडी करेंगे। तो ये दोनों पार्ट के जो लिंक्स है वो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकेंगे। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being one lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सब्सक्राइब करिए चैनल, यूज़ करिए ऐप PHARMAROCKS कि ज़रूर से ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं कि जो एंड्रॉयड ऐप है गूगल प्ले स्टोर पर और एप्पल आईफोन से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं कि जो ऐप स्टोर पर भी आपको मिल जाएगी। तो एक्सेस कर सकते हैं अफोर्डेबल प्राइस के अंदर स्टडी मटेरियल को, टेस्ट सीरीज को, as well as the video lecture. तो अभी डाउनलोड करिए PHARMAROCKS, लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दी है। तो अब समझिए डिटेल में ANTICANCER DRUGS के बारे में और उसका हम डिटेल PHARMACOLOGICAL CLASSIFICATION समझेंगे। तो these are the class of medications which are used in the treatment of various type of cancer, either they are benign or malignant. कि जब हमने CANCER के अलग-अलग टाइप्स के बारे में सीखा था तो दो टाइप्स हमने सीखे थे कि दो टाइप के ट्यूमर खासकर डेवलप होते हैं, जो कि बिनाइन ट्यूमर होता है और दूसरा मैलिग्नेंट। तो ANTICANCER DRUGS जो ऐसे मेडिकेशन है कि जो डिफरेंट टाइप्स के जो CANCER के ट्रीटमेंट में यूज़ किए जाते हैं, they also call ANTINEOPLASTIC DRUG. तो ANTICANCER DRUGS को हम ANTINEOPLASTIC DRUGS भी कहते हैं। तो ये सबसे पहले उसका इंट्रोडक्शन आप अच्छे से याद रखिए कि जब आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि write a short note on ANTINEOPLASTIC DRUG, तो उस वक्त भी आपको, अ, ANTICANCER DRUG के बारे में ही लिखना है। तो ये पार्ट वन लेक्चर है specially regarding the pharmacological classification, कि जो डिटेल में आपको जो क्लासिफिकेशन लिखना है, तो समझते हैं सबसे पहले कि cell cycle effects of ANTICANCER DRUGS। तो ये टेबल आपको सबसे पहले याद रखना जरूरी है कि जिसके अंदर सेल साइकिल के जो अलग-अलग फेजेस होते हैं, because cancerous tumour के अंदर जो बेसिक फंक्शनल यूनिट है वो तो सेल ही है। तो हमारे जो मेडिकेशन है कि जो CANCER के ट्रीटमेंट में यूज होते हैं वो टारगेट करते हैं सेल साइकिल को। तो सेल साइकिल के हमें पता है कि अलग-अलग फेजेस होते हैं कि जी वन फेज होता है, एस फेज होता है, जी टू फेज होता है, एम फेज होता है। तो अलग-अलग मेडिकेशंस जो है ये फेजेस पे इफेक्ट करती है और उसके कारण CANCER की ट्रीटमेंट होती है। तो उसके अंदर हम देखें कि जो Etoposide है, तो Etoposide की जो सेल साइकिल स्पेसिफिक ड्रग है वो जी वन और एस फेज पर उसका इफेक्ट रहता है। उसी के अलावा जो ANTIMETABOLITES क्लास के ड्रग्स है ANTICANCER के अंदर, जिनकी मेनली इफेक्ट होती है एस फेज के ऊपर। फिर जो हम देखते हैं कि ब्लियोमाइसिन है, Etoposide है वगैरह जो है वो जी टू और एम फेज ऊपर सबसे ज़्यादा इफेक्टिव साबित होते हैं। और जो एम फेज होता है सेल साइकिल का, तो उसके ऊपर सबसे ज़्यादा effective medication that are Vinca alkaloids है, कि जो हम अलग-अलग विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन जो ANTICANCER Vinca alkaloids देखते हैं वो। फिर जो Taxanes है, एक्सा, इक्साबेपिलॉन है, और नंबर चार that is इस्ट्रामुस्टिन। तो ये वाला जो कॉलम है उसके अंदर सेल साइकिल स्पेसिफिक दिए हैं। तीसरा जो कॉलम आप देखोगे तो जिसके अंदर है कि cell cycle non specific drugs, और उसका जो एग्जाम्पल है कि आप प्लेटिनम कंपाउंड्स यहाँ पे देख सकते हैं, उनका भी इफेक्ट है जी वन और एस फेज ऊपर। Alkylating agents जो है वो एस फेज ऊपर इफेक्टिव है, ये जी वन और जी वन और एस फ़ेज़ ऊपर इफ़ेक्ट है इनका। फिर एंथ्रासाइक्लिन्स जो है, फिर डेक्टिनोमाइसिन से उसकी इफ़ेक्ट है जी टू और एम फ़ेज़ ऊपर, और मिटोमाइसिन एंड कैम्पोथेसिन वो एम फ़ेज़ ऊपर इफ़ेक्ट होते हैं। तो ये एमसीक्यू के लिए आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी है एमसीक्यू के पॉइंट्स के लिए। और ये पूरा लेक्चर भी आपको एक मिनट के लिए भी स्किप नहीं करना है, because इतने सारे आगे पिन पॉइंट्स आएँगे ये लेक्चर के अंदर, एज वेल एज इतनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आएगी ANTICANCER DRUGS की कि जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगी। तो सबसे पहले क्लास समझिए कि drug that are acting directly on the cells, कि जिनको हम कहते हैं साइटोटॉक्सिक ड्रग्स। तो ये मेडिकेशन का क्लास ऐसा है कि जो डायरेक्टली इफेक्ट करता है सेल्स के ऊपर, कि CANCER के जो सेल होते हैं वो सेल के ऊपर ही डायरेक्टली अपनी इफेक्ट दिखाते हैं। और उसके अंदर जो फर्स्ट हम देखें तो that are alkylating agent. तो ALKYLATING AGENT के अंदर भी सबसे पहले देखें तो Nitrogen मस्टर्ड। तो Nitrogen मस्टर्ड के अंदर हम देखें तो मेक्लोरेथामाइन, मेक्लोरेथामाइन एक फेमस ड्रग है। उसके अलावा साइक्लोफॉस्फामाइड है। फिर आप देखो तो तीसरी जो ड्रग है वो है आईफॉस्फामाइड, आप देख सकते हैं। उसके अलावा मैं मेल्फालन है, क्लोराम्बुसिल एंड बेन बेंडामस्टिन। तो ये जितने भी मेडिकेशंस हम यहाँ पे देख रहे हैं, ये this all are nitrogen mustard, nitrogen mustards कहे जाते हैं उनको। और यहाँ पे आप उनका मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख सकते हैं कि आईफॉस्फामाइड का इंजेक्शन आप देख सकते हैं कि जिसका स्ट्रेंथ है वन ग्राम, सिंगल डोज वायल रहता है और प्रिस्क्रिप्शन ओनली ड्रग। फिर या फिर साइक्लोफॉस्फामाइड का है वायल, उसका ड्राई पाउडर और उसकी जो स्ट्रेंथ है 200 हंड्रेड एम जी। तो ये जितने भी है कि ALKYLATING AGENT ही है, बट उसमें भी जो सब टाइप है उसका that is nitrogen mustard. अब जो सेकंड है ALKYLATING AGENTS के अंदर है, तो वो समझिए आप अच्छे से। तो ALKYLATING AGENT में जो नेक्स्ट है that are ethylenimine.
इथाइलेनिमाइंस जो है जिसके अंदर Thio-TEPA है, हेक्सामिथाइल मेलामाइन है कि जिसको अल्ट्रेटा माइन भी कहा जाता है। तो Thio-TEPA का यहाँ पे हम इंजेक्शन जो है वो चेक कर सकते हैं जिसका ब्रांड नेम है टेपावेल, और वो लायोफ्लाइज पाउडर जो अवेलेबल है तो that is Thio-TEPA और हेक्सामिथाइल मेलामाइन, हेक्सामिथाइल मेलामाइन। फिर उसी के अंदर जो सेकंड है that is alkyl sulfonate. Alkylating agents ही है बट ये Alkyl sulfonates कहे जाते हैं। तो they are chemically alkyl sulfonates और उनके जो एग्जाम्पल है that are बुजुल्फान। तो एक ही ड्रग आपको अच्छे से याद रखनी है बुजुल्फान की जो Alkyl सल्फोनेट है। फिर Nitrosoureas के अंदर कार्मुस्टिन, लोमुस्टिन एंड स्ट्रेप्टोजोसिन। फिर ट्राइएजेंस के अंदर प्रोकार्बेजिन, डेकार्बेजिन एंड टेमोजोलामाइड। तो यहाँ पे जो आपको याद रखने की जो मेन जो सबटाइप्स है कि यहाँ पे जो मेन जो सबटाइप्स जो आपको याद रखने हैं तो वो सबटाइप कौन से है सबसे पहले वो मैं आपको हाईलाइट करता हूँ। तो ALKYLATING AGENT के अंदर ही इन्वॉल्व होते हैं, इथाइलेनिमाइंस इन्वॉल्व होते हैं। फिर दूसरा सब टाइप है Alkyl sulfonates का, फिर Nitrosoureas एंड ट्रायजिन्स। तो ये चार उसके सब टाइप हुए ये स्लाइड के अकॉर्डिंग टू कि ये एक, ये दूसरा, ये थर्ड एंड ये फोर। और उनके जो मेडिकेशंस आपको याद रखने हैं that are Thio-TEPA and hexamethyl melamine. फिर Alkyl सल्फोनेट में बुजुल्फान याद रखिए, Nitrosoureas के अंदर carmustine, lomustine and streptozocin, and triazines के अंदर procarbazine, dacarbazine and temozolomide. Next है अब वो है ANTIMETABOLITES. तो अब जो है वो क्लास चेंज हो गया है बट उनकी जो इफेक्ट है वो सेम है कि drug acting directly on the cells की जिनको हम कहते हैं साइटोटॉक्सिक ड्रग्स। तो उसका जो मेन टाइप है वो है ANTIMETABOLITES, और ANTIMETABOLITES के तीन टाइप पड़ते हैं। एक तो पिरिमिडिन एनालॉग्स, उसका जो एग्जाम्पल है फाइव फ्लोरोयूरेसिल, फाइव एफ यू जिसको हम कहते हैं, फिर साइटाराबिन एंड जेमसिटाबिन।
तो ये तीन जो है वो पिरिमिडिन एनालॉग्स हम कहते हैं। फिर सेकंड प्यूरिन एनालॉग्स, जिसके अंदर है सिक्स एम पी मतलब कि six mercaptopurine, six thioguanine, pentostatin and cladribine. और तीसरा that is folic acid analogues, कि जिसका एग्जाम्पल है कि जिनको फॉलेट एंटागोनिस्ट भी कहा जाता है, और उनके जो एग्जाम्पल है famous that are methotrexate and pemetrexed. तो यहाँ पे ANTIMETABOLITES के ही तीन सब टाइप पड़ते हैं, pyrimidine, purine and folic acid के एनालॉग्स। तो ये तीनों क्लास अच्छे से आप याद रखिए। नेक्स्ट समझिए वो है नेचुरल प्रोडक्ट्स। तो नेचुरल प्रोडक्ट्स भी वही है कि जो डायरेक्टली एक्टिंग है ऑन साइटोटॉक्सिक और डायरेक्टली एक्टिंग ऑन सेल, और उनको भी हम कहते हैं साइटोटॉक्सिक ड्रग्स। तो उनके जो एग्जाम्पल हम देखेंगे तो सबसे पहले Vinca alkaloids में से Vinca alkaloid के जो केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स जो है कि विनक्रिस्टिन है, फिर विनब्लास्टिन है और विनोरेलबाइन है। तो ये तीनों Vinca alkaloid के मेन केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स है कि जो यूज होते हैं CANCER के ट्रीटमेंट में। तो natural products as a anti cancer drug, तो वो Vinca alkaloid के एग्जाम्पल। फिर Taxanes के अंदर आप देखेंगे तो पासलीटैक्सेल एंड डोसेटैक्सेल। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पासलीटैक्सेल का इंजेक्शन कि जो उसका ये मार्केटेड फॉर्मुलेशन यहाँ पे हम देख सकते हैं कि एक स्ट्रेंथ है हंड्रेड एम जी वाला और दूसरा टू सिक्सटी एम जी स्ट्रेंथ का प्रोडक्ट है। उसके अलावा एपिपोडोफाइलोटॉक्सिन्स जो है that are Etoposide and teniposide. तो Etoposide का इंजेक्शन कि जो वन ग्राम पर fifty M L, twenty M G per M L and must be diluted before intravenous infusion. तो ये भी आर एक्स ओनली रहता है। और एपी पोडोफाइलोटॉक्सिन्स क्लास है कि जो पोडोफाइलम जो हर्बल ड्रग है उसके जो केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स है Etoposide and teniposide. Next are camptothecins, कि जो कैम्पोथेपा की जिसको हम CANCER ट्री कहते हैं, तो उसके जो केमिकल कंस्टिट्यूएंट Topotecan इंजेक्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं and second that is irinotecan. तो पीछे के ए एन लगता है, वो आपको केन्स याद रखने हैं, Topotecan एंड irinotecan. तो ये दोनों टिकेन्स जो है कैम्पोथेसिन से कि जो यूज होते हैं CANCER के ट्रीटमेंट में। नेक्स्ट है एंटी ट्यूमर एंटीबायोटिक्स, कि ये स्पेशल ऐसे एंटीबायोटिक्स है कि जो एंटी ट्यूमर एक्टिविटीज है उनके पास, जैसे कि Anthracyclines antibiotics like Daunorubicin and Doxorubicin. तो यहाँ पे दोनों के इंजेक्शंस यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ज़्यादातर ANTICANCER DRUGS इंजेक्शंस के तौर पे ही अवेलेबल है कि जो कुछ इंट्रावेनसली दिए जाते हैं, कुछ उनको इंट्रामस्कुलर भी दिया जाता है, डायरेक्टली वेन में देने वाले भी इंजेक्शन मोस्ट ऑफ है कि IV and IM as well as कुछ ऐसे कि जो सबक्यूटेनियस यूज़ के लिए भी प्रीफर किए जाते हैं। तो Daunorubicin और यहाँ पे Doxorubicin के इंजेक्शन यहाँ पे देख सकते हैं कि एक प्रोडक्ट है सिप्ला की है and second that is of a Pfizer. फिर उसी क्लास के Epirubicin है, Idarubicin, Mitoxantrone है। तो ये सब ऐसे एंटीबायोटिक है कि जिनका केमिकल क्लास पड़ता है anthracyclines, anthracycline antibiotic as a anti tumour. उसके अलावा जो दूसरे हैं that are bleomycin, bleomycin है, डैक्टिनोमाइसिन है और मिटोमाइसिन सी। तो ये दूसरे तीन भी एग्जाम्पल है कि जो एंटी ट्यूमर एंटीबायोटिक्स हैं, तो इनको भी आप अच्छे से याद रखें। तो जब एग्जाम के अंदर पूछे जाए तो एंथ्रासाइक्लिन कितने हैं, तो ओनली this कि इतना जो है वो एंथ्रासाइक्लिन हो, and these are the other one, other anti tumour antibiotics. तो ये अच्छे से याद रखिए। नेक्स्ट समझिए प्लेटिनम कंपाउंड्स। तो प्लेटिनम कंपाउंड्स के अंदर Cisplatin, कि यहाँ पे आप देख सकते हैं उसका मार्केटेड फॉर्मुलेशन Cisplatin का, कि जो इंजेक्शन के दो अलग अलग स्ट्रेंथ है, एक है 100 एम जी पर 100 एम एल वाली बॉटल है और सेकंड that is 200 M G पर 200 एम एल, मीन्स दोनों का कॉमन 1 एम जी पर एम एल में ही अवेलेबल है, आर एक्स ओनली रहेंगी, प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन ही रहते हैं ये सब। तो Cisplatin है, कार्बोप्लेटिन एंड ऑक्सालिप्लेटिन। तो ये तीनों आप देखो प्लेटिन है पीछे लगता है, तो they are platinum compounds, और ये प्लेटिनम कंपाउंड्स भी ANTICANCER एक्टिविटी रखते हैं। एंजाइम्स के अंदर देखें तो एल एस्पार्जिनेस, यहाँ पे जो आप देख सकते हैं एल एस्पार्जिनेस का जो ANTINEOPLASTIC उसके ऊपर भी लिखा हुआ है, आर एक्स ओनली लिखा हुआ है। तो ये लायोफिलाइज पाउडर होता है फॉर इंजेक्शन, इंट्रावेनसली भी दिया जाता है, इंट्रामस्कुलर भी दिया जाता है, कि जो एक टाइप का एंजाइम है कि जो हम कहते हैं उसको एल एस्पार्जिनेस। तो ये मेडिकेशन ऐसे कि जो डायरेक्टली एक्टिंग करती है ऑन the cell, cell के अलग-अलग जो पार्ट्स होते हैं उसके ऊपर इफेक्ट करती है और उनको हम कहते हैं साइटोटॉक्सिक ड्रग्स।
अब जो नेक्स्ट मेडिकेशंस हम सीख रहे हैं वो है हार्मोन्स एंड रिलेटेड एजेंट, कि हार्मोन्स रिलेटेड एजेंट्स की जो यूज होते हैं CANCER के ट्रीटमेंट में, तो सबसे पहले है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के अंदर प्रेडनिसोलोन एंड प्रेडनिसोन कि यहाँ पे जो टैबलेट्स देख सकते हैं प्रेडनिसोलोन की, तो वो यूज होती है as a hormonal and related agents. फिर प्रोजेस्टिन्स के अंदर जो एंटी CANCER के जो एग्जांपल है that are medroxy progesterone acetate, medroxy progesterone acetate. Estrogens के अंदर हम देखें तो डाई इथाइल स्टिलबेस्टेरॉल या फिर इथिनाइल इस्ट्राडायोल। तो ये भी हार्मोनल्स की जो कुछ कई बार हम क्या करते हैं CANCER के ट्रीटमेंट के अंदर हार्मोनल थेरेपी से भी ट्रीटमेंट करते हैं। तो ये ऐसे हार्मोनल मेडिकेशन से कि जो यूज़ की जाती है CANCER के ट्रीटमेंट के अंदर की हार्मोन्स को टारगेट करवा के जो है वो CANCER का ट्रीटमेंट होता है तब। तो एंड्रोजेंस में से हमें पता है कि जो टेस्टोस्टेरोन यूज़ किया जाता है। फिर एंटी एंड्रोजेंस में हम देखें तो फ्लूटामाइड है, तो ये फ्लूटामाइड्स के टैबलेट आप देख सकते हैं। Then जो हम कहते हैं G N R H antagonist, मतलब कि गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन एंटागोनिस्ट, कि जिसको हम कहते हैं जी एन आर एच, कि गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन एंटागोनिस्ट, कि जिसके एग्जांपल है सीटोरेलिक्स, गैनीरेलिक्स एंड एबारेलिक्स। तो तीनों के पीछे रेलिक्स लगता है, वो आप याद रखिए। उसके बाद G N R H analogues जो है they are ल्यूप्रोलाइड है, गोसेरेलिन है, नाफारेलिन है, बुसुरेलिन एंड हिस्टेरेलिन। तो यहाँ पे जो कोई कॉमन कनेक्शन है इसके अंदर तो that is a रेलिन, के सभी के अंदर रेलिन जो है वो कॉमन है G N R H analogues के अंदर। फिर यहाँ पे रेलिक्स जो है वो कॉमन है। तो ये दोनों G N R H analogue या फिर एंटागोनिस्ट दोनों आप अच्छे से याद रखिए। तो ये है हार्मोन रिलेटेड एजेंट्स की कई बार जब हम हार्मोन से ट्रीटमेंट करते हैं पेशेंट्स की एंटी CANCER के, तो ये हार्मोनल मेडिकेशंस भी प्रिस्क्राइब किए जाते हैं।
फिर है हार्मोन रिलेटेड एजेंट्स के अंदर भी एंटी एस्ट्रोजेंस। तो एंटी एस्ट्रोजेंस के अंदर ये काफ़ी फेमस है कि सिलेक्टिव एस्ट्रोजन रिसेप्टर मॉड्यूलेटर की, जिसको हम S E R M S कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एमसीक्यू के लिए, जरूर से इसको याद रखिए। जिसके एग्जाम्पल है और टिमोक्सिफेन है, डोलोक्सिफिन एंड रालोक्सिफिन। तो यहाँ पे तीनों के पीछे कॉमन लगेगा क्सिफिन, X I F I N या फिर एन ई। तो ये कॉमन है कि यहाँ पे देख सकते हैं टिमोक्सिफिन की फिल्म कोटेड टैबलेट्स की जिसकी स्ट्रेंथ है ट्वेंटी एम जी, फिर film coated tablets of raloxifene hydrochloride की जिसकी स्ट्रेंथ है सिक्सटी एम जी। तो ये सिक्सटी एम जी और ये ट्वेंटी एम जी का ये टैबलेट, दोनों रहेंगे R X only prescription drugs. फिर एंटी एस्ट्रोजेंस में से ही एंटी एस्ट्रोजेंस के दो क्लास सब टाइप पड़े, एक टाइप है एस ई आर एम और उसका जो दूसरा सब टाइप है that is aromatase inhibitor. तो एरोमेटेज इनहिबिटर में के जो क्लास है वो है एमाइनो ग्लूटेथाइमाइड, एमाइनो ग्लूटेथाइमाइड, फिर formestane, then exemestane, anastrozole and last that is vorozole and letrozole. तो ये जो है एरोमेटेज इनहिबिटर है कि जो हार्मोन एंड रिलेटेड एजेंट्स है for the treatment of cancer. फिर प्रोटीन काइनेज इनहिबिटर्स, तो प्रोटीन काइनेज इनहिबिटर की जिसको हम कहते हैं टायरोसिन और अदर काइनेज इनहिबिटर। तो ये मैं कहूँगा अभी से आपके लिए very very most IMP for exam, very very most IMP for the examination कि अच्छे से आपको ये क्लासिफिकेशन तो तैयार करना ही है। तो उसके जो एग्जाम्पल है that are acalabrutinib as well as axitinib, crizotinib. तो यहाँ पे एक कॉमन रहेगा आपके लिए that is tinib, T I N I B, ये सभी के नाम के पीछे एक कॉमन रहेगा। तो मैं वो कॉमन आपके लिए हाईलाइट करूँगा कि यहाँ पे देखिए एकाला ब्रू, उसके बाद tinib, same like that here axitinib, crizotinib. तो जितने भी आगे भी हम एग्जाम्पल देखेंगे सभी के अंदर टिनिब कॉमन, कॉमन रहेगा और उसको हम कहते हैं टायरोसिन और अदर काइनेज इनहिबिटर मेडिकेशंस की जिसको हम प्रोटीन काइनेज इनहिबिटर भी कहते हैं। Protein kinase inhibitor which are prescribe for the treatment of various type of cancers. तो डासा, डासाटिनिब है, अर्लोटिनिब, जैफिटिनिब, इब्रुटिनिब, Imatinib है, लापाटिनिब, नीलो, पाजोटिनिब, माजोपानिब है, पोनाटिनिब है, रुक्सोलिटिनिब है, सुनिटिनिब है, वेंडेटिनिब एंड वेमुराफेनिब। तो एक ही फेनिब है, बाकी सभी आप देखें तो कुछ टेनिब है या फिर टिनिब। तो ये कॉमन है सभी के। यहाँ पे आप सन फार्मा का Imatinib का टैबलेट देख सकते हैं 400 हंड्रेड एम जी स्ट्रेंथ के अंदर, और एस्ट्राजेनेका का एकालाब्रुटिनिब के जो कैप्सूल्स है 100 एम जी स्ट्रेंथ के अंदर आर एक्स ओनली, दोनों देख सकते हैं आप कि जो उसके मार्केटेड कुछ फॉर्मुलेशन है कि जो सन फार्मा, एस्ट्राजेनेका जैसे वेल नोन फार्मा कंपनीज जो है वो उसको मैन्युफैक्चर करती है। प्रोटीन काइनेज के अंदर ही जो पान काइनेज इनहिबिटर्स कहे जाते हैं, pan kinase P A N, pan या फिर जो पान काइनेज भी कई बार कहा जाता है, तो उसके एग्जाम्पल है इवोरोलिमस, सोराफेनिब एंड टेमसिरोलिमस। तो लिमस यहाँ पे कॉमन रहेगा खासकर, L I M U S and fenib. तो इवेरोलिमस के टैबलेट्स की जिसकी स्ट्रेंथ टेन एम जी, नोवार्टिस का यहाँ पे मार्केटेड फॉर्मुलेशन यहाँ पे हम देख सकते हैं। फिर सोराफेनिब के जो टैबलेट्स है कि सोराफेनिब टोसाइलेट टैबलेट्स, ये भी आर एक्स ओनली है। And third that is temsirolimus के इंजेक्शंस कि जिसकी जो स्ट्रेंथ है twenty five M G पर एम एल। नेक्स्ट है मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज। तो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज के अंदर हम देखें तो सबसे पहले एंटी ई जी एफ या फिर ई जी एफ टू के अंदर जो कहे जाते हैं पानिटुमुमैब एंड ट्रांसटुजुमैब। तो ट्रांसटुजुमैब का यहाँ पे हम देख सकते हैं फेमस प्रोडक्ट हर्सेप्टिन की जो रोचे उसका मैन्युफैक्चर है, काफ़ी फेमस है, का बहुत बार मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के अंदर एग्जाम के अंदर ये पूछा गया है हर्सेप्टिन। फिर anti C D twenty, C D thirty, E D fifty two, तो they are brentuximab, ofatumumab and rituximab. तो यहाँ पे एम ए बी का मतलब होता है मोनोक्लोनल एंटीबॉडी के पीछे आप देखिए सभी के पीछे जो लग रहा है एम ए बी, तो एम फॉर मोनोक्लोनल, ए फॉर एंटी और बी फॉर बॉडी, तो उसका मतलब होता है पीछे small M A and B. तो ये सभी मेडिकेशंस के पीछे आप देखिए M A B that you will find the commonly. तो जब भी आप ऐसे मेडिकेशंस देखें जिसके पीछे एम ए बी, तो उसका मतलब आपको ये समझना है कि ये मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज है कि जिसको बायोटेक्नोलॉजी के कॉन्सेप्ट से डेवलप किया जाता है। तो anti C D three E P C M की जिसका एग्जाम्पल है काटो मुक्सोमैब, फिर anti P D one, P D L one और C T L A four जिसके एग्जाम्पल है nivolumab, pembrolizumab, atezolizumab and ipilimumab. Anti V E G F जिसका एग्जाम्पल है बेवासिजुमैब। तो यहाँ पे आपको ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगता होगा कि ये सब क्या लिखा है, तो उसके फुल फॉर्म हम जानते हैं। यहाँ पे देखिए वी ई जी एफ का मतलब क्या है, तो उसका मतलब है कि वास्कुलर एंडोथेलियल ग्रोथ फैक्टर। तो इसके ऊपर इफेक्ट करके ये मेडिकेशंस अपनी इफेक्ट देती है और उसका जो एग्जाम्पल है एंटी वी ई जी एफ, तो बेवासिजुमैब की जो मोस्ट I am P है, most I am P, very very most I am P, कई बार एम सी क्यू के अंदर पूछा गया है और अपकमिंग एग्जाम में भी ये वाले मोनोक्लोनल एंटीबॉडी में से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिर ई जी एफ का मतलब क्या है कि जो यहाँ पे लिखा है कि एंटी ई जी एफ मतलब कि एपिडर्मल ग्रोथ फैक्टर इनहिबिटर्स या फिर एंटी ई जी एफ भी हम उसको कह सकते हैं, जिसके एग्जाम्पल है पानीटुमुमैब एंड ट्रांसटुजुमैब की जो यहाँ पे हर्सेप्टिन हम देख सकते हैं। फिर ई पी सी एम मतलब एपिथेलियल सेल अधेसन मॉलिक्यूल्स। फिर सी डी मतलब कि क्लस्टर ऑफ डिफरेंशिएशन, तो एंटी क्लस्टर ऑफ डिफरेंशिएशन ऐसा मतलब होगा, या फिर ई पी सी एम का मतलब होगा एपिथेलियल सेल अधेसन मॉलिक्यूल्स। तो ये सभी ऐसे मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज है कि जो अलग-अलग तरीके से ये जो फैक्टर्स होते हैं ग्रोथ फैक्टर्स उनको इनहिबिट करके अपना इफेक्ट देते हैं। Because mainly क्या होता है कि CANCER के अंदर सेल की क्या होती है, ग्रोथ होती है, तो ये ग्रोथ को हमें करना होता है इनहिबिट, ये ग्रोथ को करना होता है इनहिबिट। तो ये मेडिकेशन भी ऐसी है कि जो अलग-अलग जो ग्रोथ फैक्टर्स होते हैं हमारे बॉडी के अंदर, ये ग्रोथ फैक्टर्स को इनहिबिट करती है और ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजीज से डेवलप किए जाते हैं ज़्यादातर, एज वेल एज जो बायोटेक्नोलॉजी की जो हम कहें मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज डेवलपमेंट की जो टेक्निक है उससे ये मेडिकेशंस डेवलप किए जाते हैं कि जो कम्प्लीटली नेचुरली तरीके से डेवलप किए जाते हैं।
मिसेलेनियस एंटी CANCER हम देखें तो रिटिनॉइड्स के अंदर आइसोस्ट्रिटिनोइन है, रिटिनॉइड एक्स रिसेप्टर एंटागोनिस्ट के अंदर बेक्सा रोटीन है, उसके अलावा आर्सेनिक कंपाउंड के अंदर A S two O three, A S two O three arsenic का जो ऑक्साइड है वो आपको याद रखना है। फिर एडिनोसाइन डी एमिनेज इनहिबिटर की जो है पेंटोस्टेटिन, मोस्ट आईएमपी। उसके अलावा adrenal cortex suppressant mitotane, substituted urea, hydroxy urea और उसके बाद देखें तो प्रोटिएसोम इनहिबिटर बोर्टेक्सोमिब। तो यहाँ पे मोस्ट आईएमपी जो है कि रेटिनॉइड एक्स रिसेप्टर एंटागोनिस्ट, ये आपके लिए मोस्ट आईएमपी रहेगा। फिर एडिनोसाइन डीएनएज इनहिबिटर, तो ये सब अच्छे से याद रखिए। सभी स्लाइड्स के जितने भी हमने अभी तक एंटी कैंसर्स देखे ये पार्ट वन के अंदर की जो है स्पेशली ANTICANCER DRUGS के बारे में कि जिसके अंदर हम सीखे क्लासिफिकेशन के बारे में कि ये क्लासिफिकेशन के तौर पे ये आगे जो है वो आप समझ पाएंगे उनके मैकेनिज्म्स, उनके इंडिकेशंस, तो वो हम सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर पार्ट टू के अंदर। तो तब तक आप पार्ट वन के जितने भी ड्रग्स हैं उनकी अच्छे से स्टडी कर लीजिए, अच्छे से उनका क्लासिफिकेशन तैयार कर लीजिए और उसके बाद पार्ट टू लेक्चर अटेंड करना कि जिसके अंदर हम ये मेडिकेशंस के यूजेस के बारे में सीखेंगे कि कौन से टाइप के CANCER में कौन सी ANTICANCER मेडिकेशन जो है वो ड्रग ऑफ चॉइस बनती है। तो वो आपके लिए काफ़ी मोस्ट आईएमपी टॉपिक रहेगा कि जो हम सीखने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर पार्ट टू के अंदर। तो तब तक आप जो हमारे लेक्चर नोट्स भी अटेंड कर सकते हैं कि जो PHARMAROCKS की ऐप ऊपर अवेलेबल है। Thank you friends for watching. Join कर सकते हैं WhatsApp groups nine four two six one eight zero eight three six और एक्सेस करिए अलग-अलग कोर्सेज जैसे कि स्टडी मटेरियल है, टेस्ट सीरीज है, वीडियो लेक्चर वगैरह PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से आपको डाउनलोड करिए, आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो good luck and all the best.